दोस्तों आज हम बनाएंगे दाही भल्ले कुछ अलग तरीके से जो खाने बहुत ही टेश्टी रहेगा बनाना बहुत ही असान रहेगा चलिए हम बनाते हैं दाही भल्ले तो सबसे पहले हम दाही भल्लक लिए मसाला पीसेंगे यह हमने सूखी मिर्च थी उसको गैस में भूंजी लिया है और भूना जीरा इसको हम डाल देंगे इसी में और यह काला नमाग इसको डाल कर पीस लेते हैं हम बंदगर के आगे घुल में पीच लिया है यह देखे अब इसी बरतन में निकाल लेते हैं दोस्तों हमने यह पी सलिया यह देखे पाउडर बन गया है दोस्तों दही भल्ले में इतना मसाला नहीं लगेगा हम इसको जतना लगे गहा इतना हम इस्तमाल कर लेंगे बाकि डब्भे महां बना लेते हैं पुदीनक चटनी यह हमने पुदीना डाला है और यह धनिया है कि हरी मिर्च लासुन नमक स्वादन सड डालेंगे कि स्वादन सड नमक डाल देते हैं थोड़ा सा पानी डालेंगे एक कप के करी अब इसको हम पीस लेंगे दोस्तों यह हमारी पुदीनक की चटनी भी बन गई है यह देखिए अब इसको हम किसी बरतन में निकाल लेते हैं हम यह चटनी भी बना लिए हैं पुदीनक की हमारा मसाला भी तैयार हो गया है और पुदीनक चटनी भी अब हम पीसें दाल कि यह उरत दाल हमने भीगो दिये थे एक घंटे के लिए अब इसमें डालेंगे और पानी डालेंगे एक कप कि पीशेंगे दोस्तों हमने पीश लिया है यह देखिए इतना गाढ़ा है और बिल्कुन महीन है यह देखिए इसी तरह पीश लेते हैं सारी डाल हमारा मसाला और यह पुदीने के चट्नी यह हमने डाल पीश लिया है अब इसमें डालेंगे है दोस्तों हम नमक अभी डाल देंगे हम नमक के पानी में इसको नहीं डालेंगे इसलिए नमक हम इसमें पहले ही डाल रहे हैं अब इसको अच्छी तरह से हम मिला लेंगे खेट लेंगे जतना ज्यादा जितने अच्छी से फेटेंगे उतने हमारा बड़ा सॉप्ट बनेगा इसको हम अच्छी तरह से फेटेंगे दोस्तों हमें इसको फेटते हुए दस मिनट हो चुका है दस से पांच मिनट फेटा है चले चक करते हैं यह हमने पानी लिया है इसमें से थोड़ा से उठाएंगे और डाल देंगे इसमें मारा पेश्ट उत्रा गया है इसको मतलब हमारा पेश्ट बड़ boy बना है चली हम बनाते हैं यह देखिए एक बारा और दिखाते हैं आपको आपको इसमोस प्र Χांप mill economy अगया है मैं तो तरह हमारा गरम होचुका है ऑथ हम बनाएंगे बड़े bin इसी तरह हम डाल देंगे, गोल-गोल से बनाएंगे हम, दोस्तों देखिए हमारा बड़ा, कितना बड़ी अप फूल गया है, हलका से छूने से अपने आप पलड जा रहा है, दोस्तों हमारे बड़े सेख चुके हैं, अब देख सकते हम इसको निकाल लेते हैं, अब इसी तरह हम सारे पड़े बना लेंगे, दोस्तों हमारे पास दही है, हमने घर की दही जमाया थे, इसमें से हम कुछ दही निकाल लेंगे, इतनी दही निकाल लेते हैं, इसको मेठी दही बनाएंगे और इसमें हम डालेंगे बड़े अप, दोस्तों चलिए दही में हम नमक मसाला डाल देते हैं यह जो पीस कर रखे हैं इसको डालेंगे हम यह कप में पानी लेंगी इसमें डाल देंगे दो चम्माच, मसाला दोस्त आक इसमें डालेंगी हम यह जो हमने मसाला पानं घोल लीक देखिए अब इसको इसमें चाल के लेते हैं तक जो यह मीर्ची है खडा खडा उसा पीसा नहीं है जो वह इसं प्षन्नी में रुख जाये इसमें ढॉल लेते हैं साधा नमगद्र के प्लिट बनाएंगे उसे में इस्तमाल कर लेंगे हैं के उए हैं ट है यह ऑद रखेंगे थोड़ा सा थी Story आने विद्रुटब में में मिला देंगे निजिक टोड़ा से तीहां मिर्ची पॉडर है ज्यादा नहीकोट से डानेंगे कि इसको ही मिला लेंगे हैं यह हमारा दही तैयार हो चुकी है बड़े के लिए यह हमारे बड़े बन गए हैं आपको दिखा रहे हैं एक तोड़की बहुत ही सॉप्ट बाना हुगा है यह देखिए अंदर सिद्धा जाली-जाली सा है अब इसको हम डुबोएंगे इसमें दोस्तों हम नमक के पानी नहीं डुबोएंगे क्योंकि हमने इसमें बड़े में नमक डाल दिया है तो हम डारेक्ट हम दाही मसाले वाली दाही में डालेंगे जो हमने मसाला डाला है दही में, मसाला डाल कर इसको फेट लिए हैं, तो हम बड़े इसी में डालेंगे डारेक, दोसको इसी में हम बड़े डाल देते हैं, जितना आ जाएगा, दबाके, इसको हम अब ऐसे दबाते हुए, ढग देंगे, 10 से 15, 15 से 20 मिनट के लिए, 20 से 25 मिनट के बाद हम चेक करेंगे इसको, बीच बीच पहर पलट पलट कर, वो करते रहेंगे, चलाते रहेंगे ताकि हमारा बड़े अच्छी तरह से दभी सीज़ ले, इसको इस तरीके से रख देंगे, ताकि दबा रहें, दोस्तों जब तक हमारे भल्ले दई सीज़रे तक हम दई में, पीसी भी सक्कर मिला देते हैं, अब इसको मिला लेंगे, दई में, दोस्तों ये आधा घंटा से जादा हो गया है, हमारा दई भल्ला फूल चुका है, ते देखिए, अब हम निकालते हैं पलेट में, खाने के देखिए, दोस्तों हमने ये दाही भले निकाल लिया है, इसमें डाल रहे हैं, मीठी दाही, फेटी हुई, अब इसमें डालेंगे हैं, मीठी चटनी, अब डालेंगे, ग्रीन चटनी, इसमें डाल देते हैं, ग्रीन चटनी, थोड़ा-थोड़ा सोट डाल देंगे दाही, अब ये डालेंगे, मसाला, आपको काट के दिखाते हैं, कितना सुप्ट बना हुआ है, हमारा दाही भल्ला, ये देखिए, बहुत ही सॉप्ट बना है, ये हमारे दाही भल्ले बनकर तयार है, जो खाने बहुत ही टेस्टी है, बनाना बहुत ही असान है, आप एक वार ज़रू ट्राइब कीजिए, मेरे वीडियो पसंद आएक लाइक, कमेंट, सट्राइब कीजिएगा, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, टाटा, बाइ बाइ